हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम डिस्कस करेंगे टीईटी एग्जाम के क्वेश्चन पेपर को, ठीक है, जो कि 2021 में हुआ था। और इसके क्वेश्चन जो है आपके आगामी उत्तराखंड एग्जाम्स के डिफरेंट जो आपके अलग-अलग एग्जाम हैं उसमें भी आ सकते हैं, ठीक है, जैसे पुलिस हो गया, पटवारी या ग्रुप सी लेवल के एग्जाम आपके। तो देख लेते हैं इसमें पहला क्वेश्चन है, संसद में उत्तराखंड के कितने सदस्य प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आठ। तो जब संसद में बोला है तो आपके पाँच लोकसभा के और तीन राज्यसभा के इसमें टोटल कर देंगे तो ये हो जाएगा आठ, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन के हिसाब से ही देखना है, अगर लोकसभा पूछा केवल तो पाँच आएगा, राज्यसभा है तो तीन आएगा, लेकिन इसमें संसद पूछा है तो फिर हो जाएगा आठ, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, अखिल भारतीय सेवाओं से जुड़ा हुआ अनुच्छेद कौन सा है? अखिल भारतीय सेवा यानी ऑल इंडिया सर्विसेज, तो ये होता है अनुच्छेद तीन सौ बारह। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के राज्यपाल आंग्ल भारतीय, ठीक है, कितने आंग्ल भारतीय को मनोनीत करते हैं? तो ये करते हैं एक को, ठीक है, सत्तर यहाँ पे विधानसभा सीटें हैं और एक आंग्ल भारतीय है। नेक्स्ट है, ग्राम प्रधान हेतु न्यूनतम आयु क्या होती है? तो पंचायती राज व्यवस्था के लिए जो भी उसमें पद होते हैं उन सभी के लिए जो है इक्कीस वर्ष न्यूनतम आयु सीमा होती है। नेक्स्ट है, बारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? तो बारहवीं अनुसूची में नगर पालिका या स्थानीय शहरी निकाय होता है, इसमें जो है टोटल अट्ठारह विषय होते हैं, ठीक है। बारहवीं अनुसूची में अट्ठारह हैं और ग्यारहवीं अनुसूची में है उनतीस विषय, तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, शिलप्पाधिकारम, ठीक है, शिलप्पाधिकारम की रचना किसने की थी? तो ये की थी इलांगो अडियल ने, ठीक है, इलांगो अडियल ने की, और इस ग्रंथ को तमिल का पहला महाकाव्य भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, जुते हुए खेत का प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुआ था? तो ये कालीबंगा राजस्थान से मिला था, जुते हुए खेत। नेक्स्ट है, महाश्म संस्कृति से संबंधित धातु कौन सी है? तो महाश्म संस्कृति से संबंधित धातु है तांबा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अभिलेखों में प्राचीनतम भाषा कौन सी है? तो जो भारत की प्राचीनतम भाषा इस समय वो कौन सी है? जो प्राचीनतम भाषा का दर्जा है वो है संस्कृत, ठीक है, जिसे आदि जननी कहा जाता है। तो ये अभिलेखों में भी प्राचीनतम यही है, संस्कृत। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम सोने के सिक्के किस वंश के राजाओं ने जारी किए? तो ये किए थे कुषाण राजाओं ने। अगर सर्वप्रथम पूछा जाएगा तो आपको कुषाण वंश करना है, और सर्वाधिक मात्रा में सोने के सिक्के तब आएगा गुप्त वंश। अगला प्रश्न आ गया, सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण या पुनरुद्धार किसने किया? तो ये सबसे प्रतापी शक राजा थे रुद्रदामन प्रथम, का नाम आपको याद रखना है, रुद्रदामन प्रथम, ठीक है। नेक्स्ट इसमें जो क्वेश्चन है आपका, रायचूर दोआब किन नदियों के मध्य की भूमि को कहा गया? रायचूर।
तो ये कृष्णा नदी और तुंगभद्रा के मध्य के क्षेत्र को कहा गया था, ठीक है। एक क्वेश्चन इसमें मुझे मिला भी नहीं था इसका आंसर, तो किसी को पता है तो वो कमेंट में बता सकता है, ठीक है। क्वेश्चन ये था इसमें बारहवां प्रश्न, किस जातक कथा में बुद्ध को चांडाल के रूप में पहचाना गया? तो ये उत्तराखंड टीईटी एग्जाम का ही क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, रज्मनामा किस ग्रंथ को कहा गया? तो ये महाभारत का ही एक नाम है, रज्मनामा या युद्धों की पुस्तक। अगला है, आलमगीर नामा किसने लिखा? तो ये क्वेश्चन मैंने कम्युनिटी में भी डाला था। आलमगीर नामा के लेखक है मोहम्मद काजिम, ठीक है। आलमगीर यानी औरंगजेब को कहते थे और इसे जिंदा पीर भी कहा गया है। नेक्स्ट है, अवध के लिए किसने कहा था कि यह एक ऐसी चेरी है जो एक दिन हमारे मुंह में आ जाएगी, ठीक है। तो अवध के लिए ऐसा कहा था लॉर्ड डलहौजी ने। लॉर्ड डलहौजी का जो असली नाम था वो था चार्ल्स एंड्रयू रैमजे, ठीक है। और जो कुमाऊं के छठे कमिश्नर थे हेनरी रैमजे, ये उन्हीं का ही चचेरा भाई था चार्ल्स एंड्रयू रैमजे। तो अवध जो एक प्रदेश था वो बहुत ही महत्वपूर्ण था, ठीक है। अवध को अंग्रेजों के समय दुधारू गाय भी कहते थे क्योंकि वहाँ से बहुत अधिक राजस्व की प्राप्ति होती थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी अवध से जुड़ा है। बंगाल सेना की नर्सरी किसे कहते हैं? तो ये अवध को ही कहा गया, ठीक है। तो GS या जीके के जो क्वेश्चन होते हैं देखो वो थोड़ा टफ पड़ते हैं क्योंकि इसका लिमिट क्या है, काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। कहीं आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो, कहीं आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हो, उसमें इंडियन भी है, वर्ल्ड भी है, ठीक है, पॉलिटी पढ़ रहे हो, कंप्यूटर पढ़ रहे हो, तो इसका एरिया क्योंकि इतना ज़्यादा विस्तृत हो जाता है तो कोई भी पूरा GS को नहीं कर पाता है, ठीक है। तो इसलिए जो भी आपके सॉल्व क्वेश्चन मिलते हैं उत्तराखंड के जो भी एग्जाम हुए या यूपी के भी एग्जाम हुए, क्योंकि वीडियो परीक्षा में कुछ प्रश्न ऐसे भी दिखे थे जो हिंदी के थे खासकर, जैसे पसीने का तत्सम पूछा था, है ना, प्रसविन आ गया था उसमें, जबकि लुसेंट हिंदी में प्रस्वेद दिया था। तो इस तरीके से जितने आप आसपास के पेपर भी सॉल्व करोगे तो उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। फिर राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कब लाई गई? तो ये लाई गई थी 1912 में, 11 में घोषणा की गई, 12 में लाई गई। नेक्स्ट है, दिन रात बराबर कब होते हैं, यानी सम दिन रात की स्थिति। तो कॉमन क्वेश्चन है काफ़ी। 21 मार्च और 23 सितंबर को ऐसा होता है जब दिन रात बराबर होते हैं। फिर विश्व की सबसे पुरानी वलद पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो यह है अरावली पर्वत श्रृंखला। भारत के साथ कितने देशों की सीमा है? स्थल सीमा, तो यह है सात देश हैं स्थल सीमा पर भारत के साथ है सात। अगला है घास के मैदान बताने आपको, वेल्ड घास के मैदान कहाँ है? तो ये अफ्रीका में है, दक्षिण अफ्रीका, पंपास अर्जेंटीना में है, डाउन्स घास का मैदान है ऑस्ट्रेलिया, और स्टेपी घास का मैदान है मध्य एशिया में, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, ज्वार भाटा का कारण क्या है? ज्वार भाटा जो उत्पन्न होता है उसका मुख्य कारण है चंद्रमा की जो चंद्र और सूर्य की गुरुत्वाकर्षण शक्ति, ठीक है, जिसके कारण धरती का जो जल है वो ऊपर उठता है। जैसे समुद्र में ज्वार आता है तो है ना जल ऊपर उठता है, भाटा में नीचे होता है, ठीक है। तो वो चंद्र की, चंद्रमा के गुरुत्व बल के कारण है।
नेक्स्ट देखते हैं, जापान का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? तो यह है ओसाका। ठीक है तो मैनचेस्टर के साथ आपको एक चीज़ याद रखनी है कि मैनचेस्टर हम कब बोलते हैं? जहाँ पे सूती वस्त्र का केंद्र होता है। जैसे भारत में बोलते हैं हम अहमदाबाद को, ठीक है, उत्तर भारत में कानपुर है, दक्षिण भारत में है कोयम्बटूर। तो इस तरीके से जहाँ भी सूती वस्त्र विकसित होता है वहाँ पे उसे हम मैनचेस्टर बोलते हैं। अब जो असली मैनचेस्टर सिटी है वो है ब्रिटेन में, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है गरस्ता चालीसा या गरस्ती चालीसा किसे कहा गया है? तो दक्षिण गोलार्ध में जो 40 से 50 डिग्री के मध्य में जो पछुआ पवन चलती है उसी को गरस्ता चालीसा कहते हैं। संविधान को कब अपनाया गया? तो 26 नवंबर को अपनाया गया था 1949 में। संसदात्मक शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? ये होती है मंत्रिपरिषद यानी कि प्रधानमंत्री में। फिर कितने प्रकार की स्वतंत्रताएं अनुच्छेद 19 में है? तो ये छह प्रकार की स्वतंत्रता है इसमें। मौलिक अधिकारों पर युक्ति संगत रोक कौन लगा सकता है? तो ये संसद ही लगा सकती है। ठीक है, जैसे सशस्त्र बल होती है, आर्मी होती है, उसके लिए मौलिक अधिकारों को कुछ कम किया जाता है तो वो भी संसद कानून बना के ही कर सकती है। ठीक है, तो विधि निर्माण यानी कानून निर्माण की जो सबसे बड़ी संस्था है वो है संसद, लेकिन जो संविधान का संरक्षक है वो है सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार कहाँ से शुरू हुई? तो ब्रिटेन से शुरू हुई थी। फिर आरटीआई कब लागू हुआ भारत में? 12 अक्टूबर 2005 से। और लास्ट क्वेश्चन है आज का, द्वीपीय महाद्वीप किसे कहते हैं? द्वीपीय महाद्वीप तो यह है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को कहा जाता है। ठीक है, धन्यवाद।